हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है prajapati gaming चैनल पर। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। जैसा कि आपको पता है कि भाई अगर आप अपने वर्कशॉप में जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक नया इवेंट आया गन क्राफ्ट करके, जहां पर आप अपने गन को पेंट कर सकते हैं। दोस्तों मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था कल, लेकिन उसमें कुछ मिसिंग हो गया था, तो आज के इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल से यानी कंप्लीट समझाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और हाँ नीचे INSTAGRAM की आईडी मिल जाएगी तो आप मुझे INSTAGRAM पर फॉलो जरूर करना। अगर आपको मेरे से बातें करनी है तो भाई मैं आपसे बात भी कर लूंगा, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको वर्कशॉप में जाना है, गन क्राफ्ट में जाना है, ठीक है। गन क्राफ्ट में जाने के बाद में अगर हम स्पिन पे जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर event is not open yet यह लिख के आ रहा है, ठीक है, यानी अभी यह इवेंट नहीं आया है। ओके, यह इवेंट नहीं आया, लेकिन अगर हम इसके गन को चेंज करते हैं, स्विच करते हैं एस वन टू के पे, ठीक है, यहाँ पर यह जो एस वन टू के का स्किन है हमको फ्री में मिल रहा है, ठीक है। तो कल मैं आपको नहीं बताया था, लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, यह फ्री में मिल रहा है। पबजी वाले पहले एस वन टू के पे टेस्टिंग कर रहे हैं, उसके बाद में सारी गन यहाँ पे ऐड हो जाएंगी धीरे धीरे करके, उसके बाद में आप अपने सारी गन को पेंट कर पाएंगे, ठीक है। वह कैसे मैं आपको बताता हूँ, और आप फ्री में स्पिन भी कर पाएंगे, ठीक है। मैं आपको कल बताया था कि दस यूसी लगेगा, लेकिन शो नहीं कर रहा था, ठीक है, मैं अपना जजमेंट लगा के बोला था, लेकिन आप दिन का पहला फ्री कर सकते हो, उसके बाद में आपको यूसी देना होगा। वह कैसे मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक इवेंट है गन क्राफ्ट स्पिन करके, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आप देख सकते हैं कि जो इसका स्पिन का ऑप्शन है ओपन हो चुका है, ठीक है। तो स्कारल में ओपन नहीं हो रहा था, लेकिन इसमें ओपन हो गया है। अब दोस्तों अगर आप स्पिन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप डे का पहला स्पिन फ्री कर सकते हैं, ठीक है, हर रोज पहला स्पिन फ्री कर सकते हैं। उसके बाद में आपको सिक्सटी यूसी लगेगा, और अगर आप दस ओपन करते हैं तो आपको पाँच सौ चालीस यूसी देना होगा। ओके, तो चलिए हम स्पिन करते हैं, फर्स्ट स्पिन कर लेते हैं, देखते हैं कि हमको क्या मिलता है। पेंट ही मिलेगा, मुझे पता है भाई, पेंट मिल चुका है हमको, ठीक है। ये ऐसा वैसा पेंट नहीं, इसमें बहुत सारे कलर होते हैं, ठीक है। <laughs> तो मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पेंट है, यहाँ पर स्ट्रक्चर है, तो हम इस स्ट्रक्चर को यहाँ पर लगा सकते हैं, लेकिन आप एक चीज़ ध्यान देना, नोटिस करना, यह लॉक है, ठीक है, यह सारी चीज़ें अभी लॉक है, अनलॉक नहीं है, तो आपको अनलॉक करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे बहुत सारे स्ट्रक्चर भी मिल जाएंगे, ठीक है। आपको यहाँ पर कलर मिल जाएगा, आप किस कलर में अपने गन को करना चाहते हैं।
ओके, अब दोस्तों मैं बैक कर देता हूं। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर, यहाँ पर एक ऑप्शन है अवेलेबल करके, यहाँ पर एक ऑप्शन है अवेलेबल करके। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको एस वन टू के का एक गन स्किन मिल जाएगा। और दोस्तों मुझे पूरा यकीन है कि भाई अभी तक आपके पास एस वन टू के का स्किन नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं आपको इन्वेंट्री में जाके दिखाऊं, गन में जाके दिखाऊं, ठीक है, शॉर्ट गन की, तो आप देख सकते हैं कि अभी जो मैं लिया वही वाली स्किन मेरे पास है, इसके पहले एक भी नहीं था, ठीक है। तो फिलहाल हमारे पास एक स्किन आ गया है, ठीक है। तो हम दोबारा चलते हैं और आप देख सकते हैं कि यह वाला तो हमको मिल ही चुका है और इस वाले को हम मतलब पेंट कर सकते हैं, पेंट करके अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे गन क्राफ्ट पे नीचे, तो आप देख सकते हैं कि सारे के सारे कलर आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर जो पेंटिंग का ऑप्शन है वह भी आ चुका है, तो आप इसको पेंट करके अनलॉक कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक दो लगा देता हूँ, ओके। तो यहाँ पर मैं इसको लगा देता हूँ, ओके। अब यहाँ पर मैं मतलब जल्दी जल्दी मैं आपको करके दिखा देता हूँ कुछ नया, ठीक है। आपको जहाँ पर लगाना आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम प्लस करके कुछ और लगा देते हैं भाई यहाँ पर, तो यहाँ पर हम इसको लगा देते हैं, ओके। अब दोस्तों आपको फिनिश क्राफ्टिंग पर क्लिक करना है, आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपका यह जो एस वन टू के है अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। लेकिन, लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान देना, यह जो चीज़ें हैं, ठीक है, यहाँ पर यह जो चीज़ें हैं आपको यह चीज़ें इकट्ठा करनी पड़ेंगी तभी जाके आप इसको अनलॉक कर पाएंगे। और आप देख सकते हैं कि जब आप इसको इंक्रीज करते जाएंगे तो आपको क्या-क्या मिलेगा, ठीक है, यह सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो यही चीज़ मिस था भाई, मैं आपको बताया नहीं था कि आपको एस वन टू के का मिल रहा है, आप ले लेना भाई, मिस मत करना, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको video pasand आया होगा। अगर आपको यह video pasand आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, Share करना और दोस्तों आप चैनल को Subscribe कर लेना। और हाँ दोस्तों, आप मुझे यह कमेंट करके बताना आपको इसमें क्या समझ में नहीं आ रहा है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। वीडियो को लाइक करना, Share करना, चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।